Good evening friends and welcome to study with Ujjwal. अभी अभी आप सबों के लिए एक लेटेस्ट अपडेट आ रहा है, वो है CBSE board exams के रिगार्डिंग क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो हालांकि अभी अभी एक न्यूज़ आया है, मैं अभी इंडिया टीवी के वेबसाइट पे हूँ। आप सभी को मालूम था कि ramesh Pokhriyal निशंक जो कि educationminister हैं, आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर को छः बजे वो आज डेट अनाउंस करने वाले थे CBSE board exams के रिगार्डिंग, तो वो डेट अनाउंस हो चुका है। आपको भी हेडलाइन दिख रहा होगा, educationminister says exams will begin May four onwards to wrap up by June ten. तो जैसा कि आपको क्लियर ये बात समझ में आ रहा होगा कि बोर्ड एग्ज़ाम जो है आपका सीबीएसई क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का वो फोर मई से स्टार्ट होगा और टेन जून तक चलने वाला है। टेन जून तक ये एग्ज़ाम चलेगा, फोर मई से स्टार्ट होगा। हालांकि ये बहुत टाइम आपका आगे तक ले गया, ले जाया गया है और हम लोग सोच रहे थे कि ये अप्रैल, मई, जून, अप्रैल में स्टार्ट हो जाना चाहिए, पर ये मई में स्टार्ट हो रहा है। हालांकि ये भी ठीक है आप सबों के लिए, आपकी सेफ्टी को देखते हुए डिसीजन लिया गया है रमेश पोखरियाल जी के द्वारा। और आपको मैं आपको इस न्यूज़ पे अभी ले जाके दिखाता हूँ आगे क्या न्यूज़ है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा CBSE class ten twelve board exams dates, union minister Ramesh Pokhriyal Nishank on Thursday announce the CBSE class ten twelve board exam dates. तो आज अनाउंस हो गया है आप सभी का डेट। आगे इसमें आपको बताते हैं। Meanwhile, schools will be allowed to conduct the practical project internal assessment of class ten for March one to the last date of conduct of theory exams. यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि स्कूल्स को अलाउड मिल जाएगा कि आपको प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट जो असेसमेंट कराना है क्लास ट्वेल्थ का, वो एक मार्च से आप करा सकते हैं। थ्योरी एग्जाम्स के कंडक्ट होने तक वो आपका प्रैक्टिकल्स या प्रोजेक्ट वो करा सकते हैं। ये सब एक अलग मैटर है। और हाइलाइट्स अभी इसमें, हाँ, तो यहाँ आपको दिख रहा होगा कि the date sheet of both class ten and class twelve will be issued soon. The Central Board of Secondary Education said it said the CBSE will inform all the stakeholders about information related to examinations from time to time. Informations will also be available on CBSE website. तो जैसा कि आपको यहाँ पे क्लियर पता चल रहा है कि आपका आज सिर्फ डेट अनाउंस हुआ है, बाकी जो लेटर आपको अपडेट्स होगा वो सीबीएसई के वेबसाइट्स पे मिल जाएगा और आपको बाकी वो सब चीज़ भी जो है वो टाइम टेबल ये सब इन्फॉर्म आपको कर दिया जाएगा। तो यहाँ board exams to begin May four onward and wrap up by June ten आपको मालूम चल गया है। ये क्लियरली फोर मई से स्टार्ट होगा, टेन जून तक खत्म होगा। और निशांक जी ने कहा है कि जो सजेशंस मिल रहे थे उनको पेरेंट्स और स्कूल्स के द्वारा कि we will discuss date relative to CBSE exam thirty first December. उन्होंने कहा था कि आज वो डेट्स अनाउंस करेंगे और फाइनली उन्होंने सस्पेंस ओवर कर दिया है। और उन्होंने कहा है right now we are not considering the option of online examinations. Online examinations को लेकर अभी तक उन्होंने कुछ नहीं कहा है, मतलब उनका कहना है कि अभी तक इस पर कोई चर्चा नहीं की गई है, क्योंकि ये एक ऑनलाइन मोड ऑफ एग्ज़ाम, ये वेस्ट ऑफ टाइम, ये सब उनको मतलब कि नहीं वो सूटेबल रहेगा स्टूडेंट्स के लिए, फ्यूचर के लिए वो सूटेबल नहीं रहेगा, इसलिए उन्होंने इसको खारिज कर दिया है क्लियरली तौर पे। लास्ट आपको कुछ ज़्यादा अपडेट आज नहीं दिया गया है, तो will not held before February. उन्होंने पहले भी ये क्लियर कर दिया था कि ये बोर्ड एग्ज़ाम आपका फरवरी से पहले नहीं होने वाला है, और आज क्लियरली तौर पे कह दिए हैं उन्होंने कि चार में से दस जून के आसपास एग्ज़ाम आपका ख़त्म कर दिया जाएगा। और the C B S E class ten twelve exams are scheduled to be conducted next year through the pen paper mode, मतलब आपका एग्जाम पेन पेपर मोड के ही थ्रू होने वाला है। और officers from C B S E board have clarified that there is no proposal to conduct online exams. अब बाकी आपका कुछ खास न्यूज़ आपको अभी तक नहीं मिला है। बाकी पूरा ओवरऑल न्यूज़ यही था आपके लिए, बस इंपॉर्टेंट यही था कि C B S E board exam जो है आपका क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का वो फोर में से टेन जून तक होने वाला है। अब बात की अगर आई सी एस ई के बच्चों के लिए, तो ये भी उनके लिए क्लियर है कि अगर educationminister कुछ कह रहे हैं, इसका मतलब है ये ऑल बोर्ड्स के लिए लागू होने वाला है। आई सी एस ई भी कुछ इसी टाइम पे एग्ज़ाम कंडक्ट कर सकता है। बाकी आई सी एस ई को रिलेटेड अभी कोई अपडेट आया नहीं है। अपडेट्स के लिए आप स्टडी विद ujjwal के साथ जुड़े रहें। वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए subscribe. Till then bye bye, take care, have a nice day.